शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। corona के संकट के घड़ी में कई आश्चर्यचकित कर देने वाली घटनाएं सामने आ रही है। ऐसी एक घटना उपराजधानी के एक कैंसर पीड़ित बच्चे के उपचार के माध्यम से सामने आई। शासन, प्रशासन और लोक प्रतिनिधि ऐसे सभी स्तरों पर कोशिश करने के बावजूद भी बच्ची के इलाज के लिए मदद के हाथ सामने नहीं आए। अब परेशान पिता की अपने बच्चे के इलाज के लिए दर दर मदद की गुहार लगा रहे हैं। ऐसे कठिन समय में दानशूर व्यक्ति मदद करे, सामने आए, ऐसी अपील पिता द्वारा की गई है। तन्वी रसीक मलमकर कैंसर पीड़ित बच्ची का नाम है। तन्वी छह साल की है, जिसे ब्लड कैंसर हुआ है। तन्वी के पिता रसीक मलमकर मैकेनिक का काम करते हैं। तन्वी के घर के हालात का नाजुक है। ऐसे में अपनी बच्ची को ब्लड कैंसर हुआ। यह डिटेक्ट होते ही तन्वी के पिता के पैरों तले जमीन खिसक गई। जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर पिता ने तन्वी का अच्छा इलाज कर उसे स्वस्थ बनाने का निश्चय किया। दिन रात मेहनत कर रसीक मलमकर इन्होंने सवा दो लाख रुपए इलाज कर खर्च किए, लेकिन आगे के इलाज के लिए पाँच लाख रुपयों का खर्चा डॉक्टर द्वारा बताया गया। फिर एक बार तन्वी के पिता पर मानो आसमान टूट पड़ा हो, लेकिन एक पिता कैसे हार सकता है। रसीक ने पैसों को इकट्ठा करने के लिए प्रयास शुरू किए और दिन रात मेहनत कर कुछ पैसे जमा किए। साथ ही दानदाताओं से भी अपील की कि इलाज के लिए मदद करें ताकि तन्वी को सही इलाज मिल पाए और तन्वी स्वस्थ हो पाए। अगर तन्वी के इलाज के लिए किसी दानदाता को मदद करनी हो तो हमारे स्क्रीन पर स्क्रॉल हो रहे नंबर पर संपर्क करें। INBCN News के लिए क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।